Hello traders, welcome to Trendline stocks. और देखिए आज है 9 अगस्त 2020 और आज मैं आपके सामने एक लेटेस्ट इंफॉर्मेशन लेके आ रहा हूं जो आज अनाउंस की गई है डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। हमारे डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह जी ने आज आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ाते हुए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, या कहूं मैं एक बहुत बड़ी पहल की है जो आज से पहले हिंदुस्तान में शायद कभी नहीं हुई है। आपको पता होगा, देखिए हमारा जो defence sector है वो अप्रोक्सीमेटली 65 टू 70% इंपोर्ट्स के ऊपर डिपेंड करता है। हमें हमारी मिलिट्री के लिए, हमारे एयरफोर्स और नेवी के लिए जो हार्डवेयर्स की जरूरत होती है वो सारे 65 टू 70% बाहर से आयात किए जाते हैं हमारे देश में, जिसके कॉरस्पॉन्डिंग, जिसके लिए हमें बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ता है और वो पैसा डॉलर्स में हमें देना पड़ता है दूसरे देशों को, जिसकी वजह से देखिए हमारा जो रक्षा बजट है हमेशा बहुत ज्यादा रहता है और हमें सारे आइटम्स बहुत ज्यादा कीमत पर खरीदने पड़ते हैं। लेकिन देखिए उसी डिपेंडेंसी को खत्म करने के लिए, उस इंपोर्ट्स की डिपेंडेंसी को खत्म करने के लिए यहां पर एक आज बहुत महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट हुआ है, जिसके अंदर 101 चाइनीज आइटम्स पर बैन लगा दिया गया है। defence sector के 101 चाइनीज आइटम पे बैन कर दिया गया है, जो कि 2020 से लेके 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा और वो सारे के सारे 101 आइटम्स हमारे देश में ही बनाए जाएंगे। हमारे पास तमाम जितनी भी defence sector की कंपनीज हैं उन सब की कैपेबिलिटीज को चेक कर कर, पूरा एनालाइज कर कर कौन सी कंपनी क्या कुछ बनाएगी, उसके बाद ये डिसीजन लिया गया। तो एक बहुत बड़ा फैक्टर यहां पर एक क्रिएट हो जाता है कि क्या अब defence sector के अंदर बूम आने वाला है। अगर आप मेरे से पर्सनली पूछे तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कदम उठाया गया है इसके बाद defence sector एक ऐसा सेक्टर होगा जो अब मार्केट के अंदर, स्टॉक मार्केट के अंदर छाया रहेगा और सबसे ज्यादा पैसा कमा के देने वाला ये सेक्टर होने जा रहा है। और आपको मैं अभी बता दूं, लेटेस्ट आपने जो मेरी वीडियोस अगर देखी उसमें मैंने बताया भी था defence sector के वीडियोस में कि यहां पर एफडीआई को भी 74% तक अप्रूवल देने का प्रावधान बना दिया गया है कि एफडीआई अब डायरेक्ट रूट से 74% तक हमारी डिफेंस कंपनी के साथ में करार कर कर स्टेक ले सकते हैं। एफडीआई इन्वेस्टमेंट का ऐसा सरल नियम हमारी सरकार ने बना दिया है। तो अब बेसिकली हम लोग ना सिर्फ अपने लिए बनाएंगे बल्कि हम लोग बना के यहां से एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। और हमारा जो बहुत बड़ा बजट हुआ करता था बाहर विदेशों के लिए इंपोर्ट का, उसको काफी हद तक हम लोग कर, कम कर पाने में सक्षम हो जाएंगे। तो देखिए क्या वो न्यूज है सारी, क्या वो आर्टिकल्स है और किन शेयर्स को उसके अंदर फायदा मिल सकता है। मैंने काफी नाम तो अपने थंबनेल में भी दिए हैं जैसे कि आप देख रहे हैं, लेकिन और भी ज्यादा डिटेल में जानकारी लेते हैं और सीधे आपको उस आर्टिकल पे लेके चलता हूं।
तो देखिए, हिंदुस्तान टाइम्स का ये आर्टिकल है। आज वैसे आपको पता ही होगा, अगर आप न्यूज़ चैनल्स देखते हैं तो सुबह 10 बजे आज ये अनाउंसमेंट हुआ था हमारे डिफेंस मिनिस्टर द्वारा कि from big guns to missiles, India bans import of 101 defence items to boost self reliance. 101 defence items को बैन कर दिया जा रहा है चाइना से जो इंपोर्ट हुआ करता था, जिसके अंदर बड़ी गन्स से लेके और मिसाइल्स तक हैं, और वो बेसिकली डिफेंस सिस्टम के अंदर सेल्फ रिलायंस यानी कि आत्मनिर्भर भारत को बूस्ट करने के लिए ये स्टेप उठाया जा रहा है। आगे देखिए, मैं आपको बताता हूं इसके अंदर क्या लिखा गया है कि defence minister Rajnath Singh on Sunday said that the government has prepared a list of 101 items on which there would be embargo on import to give a push to Prime Minister Modi's आत्मनिर्भर भारत अभियान। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने 101 आइटम्स की ऐसी लिस्ट बनाई है जिसके ऊपर अब बैन कर दिया जाएगा, ऑफिशियली उनको बैन कर दिया जाएगा इंपोर्ट करने से, और ये सारा का सारी कवायद आत्मनिर्भर अभियान को लेकर की जा रही है। Announcing the development on Twitter, Singh said it would be a big step towards self reliance in defence. ये देखिए, सारी जानकारी उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से, ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर कर दी है कि ये एक बहुत बड़ा कदम है सेल्फ रिलायंस की दिशा के अंदर भारत के लिए। देखिए, लिस्ट में क्या-क्या है वो मैं आपको बताता हूं। The list includes artillery guns, missile destroyers, ship borne cruise missiles, light combat aircraft, light transport aircraft, long range land attack cruise missiles, communication satellites, basic trainer aircraft, multi barrel rocket launchers, a variety of radars, assault rifles, sniper rifles, mini UAVs and different type of ammunitions. ये बहुत बड़ी वैरायटी, बहुत बड़ी रेंज हो जाती है और ये सारी की सारी रेंज हमारे यहाँ कंज्यूम होती है हमारे तीनों डिफेंस विंग्स के अंदर, navy, army and air force. और आप सोचिए, इतनी बड़ी हमारी सेना है, विश्व में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी सेना हमारी मानी जाती है। उसके पास जब इतना सामान आता है, उनको हम लोग कंज्यूम करते हैं, तो कितना बड़ा अमाउंट हमें देना पड़ता होगा। अब ये सारी की सारी जो जितने भी हार्डवेयर इक्विपमेंट्स हैं, सारे हमारे देश में ही बनेंगे, हमारी खुद की कंपनियां ही बनाएंगी। तो यानी कि जो पैसा बाहर जाता था अब वो हिंदुस्तान में ही रहेगा। सरकार खर्च करेगी, लेकिन सरकार को उल्टा उसके ऊपर टैक्स के रूप में आमदनी भी होगी। और देखिए दूसरी बात, जब इंडिजीनियसली ये मैन्युफैक्चर होगा तो हमारी घरेलू क्षमता बढ़ेगी, जिससे कि हम लोग अपनी क्वालिटी के अंदर भी इंप्रोवाइज कर पाएंगे। आगे मैं लेके चलता हूं, देखिए इन्होंने क्या लिखा है, the list also spells out when the embargo kicks in four different items between 2020 and 2025। ये भी लिस्ट देखिए बताती है कि 2020 से लेके 2025 तक ये सारा का सारा जो import पे बैन है ये किया जाएगा। किस तरीके से इसको स्प्लिट किया है वो सारी डिटेल्स भी इन्होंने यहाँ पर दी हुई है। All necessary steps would be taken to ensure that the timelines for the production of the equipment on the negative import list are met, Singh said. इसका देखिए मतलब क्या है कि नेगेटिव import लिस्ट मतलब import लिस्ट के अंदर से जो सामान हटा दिया गया है वो नेगेटिव import लिस्ट कहलाएगा और ये इंश्योर कर लिया गया है कि सारे के सारे स्टेप्स ले लिए गए हैं कि टाइम के साथ में जिन सामानों को हटाया गया उनकी आपूर्ति सेना की तीनों विंग्स को कर दी जाएगी। यानी कि हमारी जो इंडिजीनियस कंपनीज हैं जितनी भी, चाहे वो पीएसयू सेक्टर की हो चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की हो, उनकी कैपेबिलिटीज को देखकर और रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी को देखकर यह डिसीजन लिया गया है कि टाइम के साथ में टाइमलाइन को मैच करते हुए यहां पर आपूर्ति कर दी जाएगी। इस import से कोई भी दिक्कत होने नहीं वाली है हमारी defence sector को। आगे देखिए लेके चलता हूं। The list also includes wheeled armoured fighting vehicles AFVs with indicative import embargo date on December 2021, of which the army is expected to contract almost 200 at an approximate cost of 5000 crore. Wheeled armoured fighting vehicles अभी हमारे देश में कौन बना सकता है? महिंद्रा एंड महिंद्रा। तो यहां से देखिए महिंद्रा एंड महिंद्रा को बहुत बड़ा फायदा होता हुआ दिखाई दे सकता है। हालांकि अभी जो उनके रिजल्ट्स आए हैं वो बहुत ही ज्यादा नेगेटिव रिजल्ट्स आए हैं, 97% उनका रेवेन्यू क्लैश हो गया था, लेकिन ये खबर एक पॉजिटिव रूप में देखी जा सकती है उन कंपनीज के लिए भी, जैसे ashok leyland से वो व्हीकल तैयार करती है, महिंद्रा महिंद्रा है वो आर्मर्ड व्हीकल्स तैयार करती है, तो उन सारी कंपनीज को बहुत फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। और ये जो देखिए import है आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स पर, ये दिसंबर 2020 से लागू हो जाएगा, of which the army is expected to contract almost 200 at an approximate 5000 crore rupees का यहां पर अप्रोक्सीमेट कॉस्ट है जो 200 व्हीकल्स के लिए यहां पर कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। आगे देखिए इंपॉर्टेंट आपको यहां पर पॉइंट बताता हूं। Almost 260 schemes of such items were contracted by the tri services at an approximate cost of 3.5 lakh crore between 2015 and August 2020। यानी कि ट्राई सर्विसेज के साथ में लगभग साढ़े तीन लाख का यहां पर एक कॉन्ट्रैक्ट किया गया था पांच सालों के लिए, अप्रैल 2015 से लेकर अभी अगस्त 2020 तक के लिए, जिसके अंदर 260 स्कीमें थी, जिसके अंदर हमें प्रोक्योरमेंट करना था साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए के सामान का। तो it is estimated that contracts worth rupees almost 4 lakh crore will be placed upon the domestic industry within the next six to seven years. अब देखिए यहां पर बात निकल के आती है इंपॉर्टेंट, जो मैंने शुरुआत में कही थी कि यहां पर हमारी घरेलू इंडस्ट्री को फायदा होगा। लगभग 4 लाख करोड़ रुपए के कॉन्ट्रैक्ट्स अब दिए जाएंगे, एस्टिमेट ऐसा लगाया जा रहा है हमारी घरेलू कंपनी को, डोमेस्टिक इंडस्ट्री को आने वाले 6 से 7 सालों के अंदर। और देखिए 4 लाख करोड़ रुपए एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, बहुत बड़ा अमाउंट होता है। हमारी जीडीपी से अगर मैं उसको तुलना करूं तो अप्रोक्सीमेटली 4% वो हो जाता है। तो 4% हमारे देश में ही रहने वाला है। अगर ये ना होता तो हमारी जीडीपी का 4% बाहर चला जाता आने वाले 6 से 7 सालों में। तो ये ताकत है कि हमारा पैसा हमारे पास ही रहेगा अब आगे से। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि आप एक ऐसे देश में रहते हो जहाँ पर डिफेंस का खर्च दुनिया में तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा किया जाता है। सबसे ज़्यादा खर्च करने वाला डिफेंस पे यूनाइटेड स्टेट्स होता है, उसके बाद चाइना होता है और तीसरा हमारा हिंदुस्तान होता है। इतना बड़ा खर्च यहाँ पर किया जाता है और सबसे बड़ी बात उसके अंदर क्या आती कि वो सारा का सारा पैसा हमारा, जिसमें से sixty to sixty five percent import होता था, वो बाहर चला जाया करता था। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल के आई है, जिसकी वजह से आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छा बूम देखने को मिल सकता है। अब देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक पोर्टफोलियो जो मैंने यहाँ पर बेसिकली बनाया है इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर। इतनी सारी कंपनीज़ मैंने उसके अंदर ऐड करी हैं। ये कंपनीज़ के ऊपर आपको रखनी होगी अब नज़र, क्योंकि यही बनेगा आपका पैसा, जिसके अंदर महिंद्रा महिंद्रा है, लार्सन एंड टूब्रो है, Bharat Dynamics है, अपोलो माइक्रोसिस्टम्स है, astramicrowave प्रोडक्ट्स है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स बीईएल। देखिए, बहुत लोग ये पूछते हैं कमेंट में कि सर बीईएल कैसे डिफेंस कंपनी है, तो सर मैं आपको सिर्फ यही चीज कहूँगा, थोड़ा सा गूगल करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कितने सालों से डिफेंस के लिए काम कर रही है बीईएल भी और बीएचईएल भी। स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट हुआ था फरवरी के अंदर बीएचईएल का कि वो डिफेंस के लिए ये ये इक्विपमेंट्स बनाएगी। तो थोड़ा सा आप गूगल करिए, आपको स्टडी करिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि बीईएल बीएचईएल प्राइमरीली मैं इसको नहीं कह सकता डिफेंस कंपनी, लेकिन डिफेंस का ये काम करती हैं। और मिश्र धातु निगम लिमिटेड, इसने तो इतना जबरदस्त पैसा बना के दिया है, लोगों ने दो सौ रुपए के ऊपर एंट्री की है और 228, 230 रुपए तक इस स्टॉक के अंदर पैसा बनाया। अभी हाल ही में ये स्टॉक मुझे सबसे बेस्ट स्टॉक लगता है पूरे defence sector के इंडस्ट्री के अंदर, और मैंने सेपरेट इसके ऊपर वीडियो भी बना रखा है जिसके अंदर मैंने क्लियर डिटेल दी है कि ये कंपनी कैसे कैसे काम करती है और क्या इनके प्रोडक्ट्स हैं। उसके बाद Bharat Forge, देखिए कल्याणी ग्रुप की कंपनी Bharat Forge 1999 में कारगिल वॉर में जो हमारे बम के गोले हुआ करते थे उसका कवर इन्होंने मैन्युफैक्चर किया था और बहुत ही जबरदस्त रोल निभाया था उस वॉर के अंदर। ये एक बहुत मेगा प्लेयर निकल के आएगा Bharat Forge का जो स्टॉक है आने वाले टाइम के अंदर। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तेजस इन्होंने गिफ्ट किया है हमारे हिंदुस्तान को, तेजस जैसा लड़ाकू विमान जो देखिए जो कि एक बहुत लाइट प्लेन है और उसको यहाँ पर इन्होंने इन्वेंट किया, उसको हमारी एयरफोर्स को दे रखा है। वो ये एक ऐसी कंपनी है जो सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग नहीं करती बल्कि रिसर्च भी बहुत हद तक करती है। beml भी एक ऐसी कंपनी है जो defence sector के अंदर बहुत वाइड स्प्रेड रोल प्ले करती है। तो यहाँ पर आप देखिए इनके अगर एक हफ्ते के अगर आप इनके रिटर्न्स देखेंगे तो महिंद्रा महिंद्रा और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड को छोड़कर सारे के सारे आपको शेयर्स पॉजिटिव यानी कि ग्रीन साइन के अंदर दिखाई देंगे। तो देखिए अब ये इंपॉर्टेंट है, यहीं पर पैसा बनने वाला है, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि जो भी स्टॉक आपको अच्छा लगे उसके बारे में फंडामेंटली रिसर्च करके सारी चीजें जानकर, देखकर, उसकी न्यूज को देखकर और उसके बाद आप उसके अंदर कोई भी पोजीशंस ले सकते हैं। पैसा आपका यहां पर बनेगा श्योरली, सिर्फ आपको टाइम होराइजन आपको लंबा देना पड़ेगा। तो देखिए ये वीडियो थी मेरी इसी defence sector की न्यूज के ऊपर, जिसमें मैंने आपको बताया किस तरीके से यहां पर defence sector पे 101 आइटम्स के ऊपर बैन लगा दिया गया है। और यहां पर देखिए अब हमारी घरेलू इंडस्ट्री को defence sector के अंदर काफी फायदा होते हुए नजर आएगा।
तो इस वीडियो के अंदर दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर करें। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।